रूसी उप विदेश मंत्री ने भारतीय दूत से मुलाकात की, यूक्रेन संघर्ष में मास्को की सैद्धांतिक स्थिति बताई। रूस के उप विदेश मंत्री मिखाइल गालुजिन ने सोमवार को रूस में भारतीय राजदूत विनय कुमार से मुलाकात की और यूक्रेन में चल रहे संघर्ष में मास्को की सैद्धांतिक स्थिति के बारे में बताया। bharat में रूसी दूतावास ने एक बयान में कहा कि दोनों पक्षों ने कुछ अंतर्राष्ट्रीय और द्विपक्षीय मुद्दों पर दृष्टिकोण में सामंजस्य बिठाया और बातचीत भरोसेमंद और रचनात्मक माहौल में हुई। भारतीय प्रधानमंत्री पीएम नरेंद्र modi ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के साथ फोन पर की बातचीत, यूक्रेन और बांग्लादेश के हालात पर हुई चर्चा। bharat हमेशा से शांति का पक्षधर रहा है। हाल ही में bharat के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi और जो बाइडेन के बीच में बांग्लादेश और यूक्रेन में चल रहे अशांतिपूर्ण माहौल पर चर्चा हुई। भारतीय प्रतिनिधिमंडल ने मालदीव का दौरा किया, विकास सहयोग परियोजनाओं की प्रगति की समीक्षा की। मालदीव में भारतीय उच्चायोग ने सोमवार को कहा कि विदेश मंत्रालय के एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल ने चल रही विकास सहयोग परियोजनाओं की प्रगति का आकलन करने के लिए मालदीव का दौरा किया। प्रतिनिधिमंडल ने मालदीव के मंत्रियों और वरिष्ठ सरकारी अधिकारियों से मुलाकात भी की। अधिकारियों और परियोजनाओं स्थल का दौरा भी किया। अमेरिकी राजनयिकों ने उमर अब्दुल्ला से मुलाकात की। एनसी नेता ने जम्मू कश्मीर के लिए यात्रा सलाह पर फिर से विचार करने का आह्वान किया। राजनीतिक मामलों के मंत्री परामर्शदाता ग्राहम मेयर और प्रथम सचिव गैरी एपलगार्थ सहित अमेरिकी राजनयिकों ने सोमवार को नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला से श्रीनगर में उनके गुपकर आवास पर मुलाकात की। इस मुलाकात का मुख्य उद्देश्य यात्रा सलाह पर फिर से विचार करना रहा।